हम लोग कंज्यूमर बाइंग बिहेवियर के बारे में पढ़े थे और Consumer Markets के बारे में। हम इसमें अभी तक पढ़ चुके हैं कि Consumer Markets होती क्या हैं, बिजनेस market क्या होती है, इन दोनों का फ़र्क हल्का सा हमने देखा था। Consumer market behaviour के ऊपर कौन कौन से फैक्टर्स इम्पैक्ट करते हैं, डिफरेंट किस्म के वो फैक्टर्स हमने स्टडी किए थे। उसके अलावा हमने कंज्यूमर का जो बाइंग प्रोसेस था, इसमें डिसीजन मेकिंग उसने करनी होती है कि मैंने कौन सा ब्रांड परचेज़ करना है, मैंने वो प्रोसेस हम लोग पढ़ रहे थे। उसमें इसके डिफरेंट स्टेजेस थे, पाँच छः स्टेजेस थे उसके, कोई दो स्टेजेस हमने गालबन उसकी पढ़ ली हैं। उसकी जो नेक्स्ट स्टेज है वहाँ से हम लोग आज अपना लेक्चर जो है ना वो कंटिन्यू करेंगे। अभी तक जो है कंज्यूमर बाइंग प्रोसेस की या Consumer Buyer Decision Process की हमने दो स्टेजेस पढ़ी हैं। हमने पहली स्टेज है Need Recognition और दूसरी स्टेज है इंफॉर्मेशन सर्च। ये दो हम लोग पढ़ चुके हैं। और जो नेक्स्ट हमने आज जहाँ से स्टार्ट करना है वो है Evaluation of Alternatives. अपनी नीड को आइडेंटिफाई कर लेने के बाद और उस नीड को कैसे सेटिस्फाई किया जा सकता है ये इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लेने के बाद जो नेक्स्ट स्टेज आती है उसमें कंज्यूमर ये देखता है कि जोन जोन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं मेरे पास अपनी उस पर्टिकुलर नीड को सेटिस्फाई करने के लिए, उन ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन जो है वो सबसे ज़्यादा सूटेबल है मेरे लिए। ये जो एनालिसिस करना होता है इसको बोलते हैं वो एवेल्यूएट कर रहा है उन Alternatives को, उन ऑप्शंस को। अब आपकी जो आ, है जो एवेल्यूशन है ये डिपेंड करती है कंज्यूमर की बाइंग सिचुएशन पे डिपेंड करती है और बाइंग सिचुएशन के साथ साथ उसकी जो है कस्टमर की अपनी जो पर्सनैलिटी उस पर डिपेंड करती है। कस्टमर की अपनी पर्सनैलिटी के बारे में या जो फैक्टर्स इम्पैक्ट करते हैं साइकोलॉजिकल, सोशल, कल्चरल, वो हम लोग पढ़ चुके हैं। वो फैक्टर्स भी इम्पैक्ट करते हैं उसके ऊपर। और बाइंग सिचुएशन जो है हमने जो पढ़ी थी लास्ट टाइम के कम्प्लेक्स है, डिजोनेंस रिड्यूसिंग है, सिंपल है, कौन सी जो है ना आपकी वो वैरायटी सीकिंग, कौन सा आपका जो है ना बाइंग सिचुएशन है, हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ी थी। इन दोनों चीज़ों पर डिपेंड करता है कि कस्टमर किस तरीके से वैल्यूएट करता है अपने Alternatives को। आपके पास मल्टीपल एवेल्यूशन के लिए Alternatives के लिए मेथड्स हैं, अल्टरनेटिव एवेल्यूशन के लिए मल्टीपल मेथड्स हैं। वो आप लोग नेक्स्ट जब क्लासेस में जाएंगे वहाँ पे उसको ज़्यादा डिटेल से पढ़ेंगे। अभी सिर्फ मैं उनमें से कोई आप उनके नाम बता देता हूँ एक दो के। एक है जिसको हम लोग बोलते हैं evoked set method, E V O K E D, evoked set method है। उसके बाद आपका मल्टी एट्रीब्यूट मेथड है, अफेक्ट रेफरल मेथड है। ये दो तीन जो है ना वो फेमस मेथड हैं एवेल्यूशन के लिए, अल्टरनेटिव की एवेल्यूशन के लिए।
अब सबसे ज़्यादा जो यूज़ किया जाता है ना वो मेथड, सब दो मेथड सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। एक इवोक्ड सेट मेथड है और दूसरा आपका मल्टी एट्रीब्यूट मेथड है। इवोक्ड सेट मेथड, उसमें आप लोग अपने जो जितने भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं उनको तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर लेते हैं। एक को हम लोग बोलते हैं इवोक्ड सेट, दूसरे को बोलते हैं inept set E N E P T, और तीसरे को हम लोग हम लोग बोलते हैं inert I N E R T. जो इवोक्ड सेट मेथड होता है, इवोक्ड सेट से मुराद वो वाले ऑप्शंस, वो वाले Alternatives जिनके बारे में हमारी कोई पॉजिटिव फीलिंग्स होती है, जिनके बारे में ऐसे ब्रांड्स, ऐसे ऑप्शंस जिनके हम बारे में हमारी कोई ना कोई पॉजिटिव फीलिंग है, हम उनसे सेटिस्फाइड हैं या उनकी सर्विस अच्छी है या उनके जो है ना वो परफॉर्मेंस अच्छी है, कोई भी रीज़न जिसकी वजह से हमारे जहन में पॉजिटिव फीलिंग होती है उस पर्टिकुलर अल्टरनेटिव के बारे में, पर्टिकुलर ऑप्शन के बारे में, ऐसे सारे जो होते हैं ऑप्शन वो आते हैं हमारे इवोक्ड सेट में। उसके बाद आ जाता है इनेप्ट सेट। इनेप्ट सेट जो है ऐसा सेट, ऐसे जो है वो हमारे पास ऑप्शन जिनके बारे में हमारी कोई ना कोई नेगेटिव फीलिंग होती है, कोई ना कोई हमारा उन, उनके साथ एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा होता मुस्तकबिल माजी में, जिसकी बिना पर हम लोग उनको रिजेक्ट कर देते हैं कि इनके बारे में हमारी नेगेटिव फीलिंग है, इनको तो हमने कंसिडर ही नहीं करना। वो आ जाते हैं आपके इनेप्ट सेट। उसके बाद आ जाते हैं आपके इनर्ट सेट। इनर्ट सेट में वो वाले Alternatives आ जाते हैं जिनके बारे में ना आपकी पॉजिटिव फीलिंग है या ना आपकी नेगेटिव फीलिंग है, वो न्यूट्रल फीलिंग हो सकती है उनके बारे में। ये करने के बाद आप इस तरह पहले क्लासिफिकेशन करते हैं। क्लासिफिकेशन करने के बाद जब आप जो है जो आपके इवोक्ड सेट मेथड में जो ब्रांड्स आते हैं आप उनमें से किसी एक को चूज़ कर लेते हैं। एक तो ये तरीका, ये उसकी मैंने आपको थोड़ी सी डिटेल बताई है। दूसरा आपको मैंने जो बताया ज़्यादा वो है मल्टी एट्रीब्यूट मेथड Alternatives को एवेल्यूएट करने के लिए। जो मल्टी एट्रीब्यूट मेथड है उसमें आप लोग ये करते हैं कि आपकी एक प्रोडक्ट के मल्टीपल फीचर हो सकते हैं, आप मल्टीपल उसके एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं। अब उस जो मल्टी जो मल्टीपल एट्रीब्यूट्स हैं, अब उसमें कस्टमर के लिए कोई एट्रीब्यूट ज़्यादा ज़रूरी होगा, कोई उसके लिए कम ज़रूरी होगा, यानी कोई उसके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, कोई उसके लिए कम इंपॉर्टेंट होगा। उस बेस पे जो है ना कस्टमर उन उस पर्टिकुलर अल्टरनेटिव को एवेल्यूएट करता है। जैसे मैं एग्जांपल दूँ, आपने अगर कोई लैपटॉप परचेज़ करना है तो लैपटॉप की स्क्रीन का साइज़ कि, कितना है, लैपटॉप का वज़न कितना है, लैपटॉप का अपना साइज़ कितना है, इसके कीबोर्ड का साइज़ कितना है, उसकी रैम कितनी है, उसकी रोम कितनी है, उसमें ग्राफिक कार्ड की क्या कैपेसिटी है, उसके प्रोसेसर की क्या कैपेसिटी है। ये डिफरेंट जो है ना उसमें आपके पास आ जाते हैं, डिफरेंट फीचर्स हैं। अब हो सकता है किसी एक बंदे के लिए उसका स्क्रीन का साइज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, किसी के लिए उसके कीबोर्ड का साइज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, किसी तीसरे के लिए लैपटॉप का वेट जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो कि वो कम होना चाहिए। अब ये आपके लिए कौन कौन सी चीज़ें कितनी कितनी ज़रूरी हैं, इस बेस पे आप उनकी वेटेज दे लेते हैं आप उनकी। जैसे आप कहते हैं कि जी मैंने जितने भी Alternatives हैं, डेल है, एचपी है, आपके पास कॉम्पैक है, जितने भी आपके पास ऑप्शंस हैं कंपनी जो कि लैपटॉप प्रोवाइड करती हैं, आपने उनको दस में से नंबर देने हैं। आप कहते हैं कि जी दस में से जो तीन नंबर मैं मुख्तस कर लेता हूँ लैपटॉप की स्क्रीन के लिए, दो नंबर मुख्तस कर लेता हूँ उसकी रैम के लिए, तीन नंबर मुख्तस कर लेता हूँ उसके वेट के लिए मिसाल के तौर पे, एंड सो ऑन, ठीक है। अब उस तीन में से कितने नंबर जो है वो मिलते हैं डेल को, उस दो में से कितने नंबर मिलते हैं उसको कॉम्पैक को। आप इस तरह ना जो भी आपने वेटेज रखी होती है वैल्यूएशन के लिए, उस वेटेज के हिसाब से आप लोग नंबर देते हैं अपने Alternatives को। और नंबर देने के बाद जो है जब आप टोटल करते हैं तो जिसका स्कोर सबसे ज़्यादा होता है आप वो वाला अल्टरनेटिव जो है वो सिलेक्ट कर लेते हैं, आप लोग आप उसको प्रेफर करते हैं। At the end of evaluation stage purchase intentions are formed, यानी कि जब आप एवैल्यूएशन कर लेते हैं, जब आप क्लियर हो जाते हैं कि कौन सा अल्टरनेटिव जो है वो बेस्ट है मेरी नीड को सेटिस्फाई करने के लिए, फिर आप अपने परचेज इंटेंशन बनाते हैं। परचेज इंटेंशन से मुराद फिर आप ये फैसला करते हैं कि जी मैंने किस पर्टिकुलर ब्रांड को परचेज़ करना है मैंने। अच्छा, उसके बाद भी जब आप आप परचेज़ करने गए हैं प्रोडक्ट को, आपने फैसला कर लिया कि मैंने पर्टिकुलर प्रोडक्ट को परचेज़ करना है, उसके बाद भी सम टाइम सम टाइम होता है कि उसके बाद भी आपका डिसीजन एंड टाइम पे चेंज हो जाता है। अब उसकी रीज़न क्या है उस डिसीजन के चेंज होने की? एक तो ये कि जब आप परचेज़ करने गए हैं तो उसमें एक है दूसरे लोगों का एटीट्यूड, वो भी इम्पैक्ट करता है आपके उस फाइनल डिसीजन को। दूसरा है अनएक्सपेक्टेड सिचुएशनल फैक्टर्स। आप परचेज़ करने गए हैं प्रोडक्ट, आपने लैपटॉप फाइनल कर लिया कि मैंने एचपी का लैपटॉप परचेज़ करना है मैंने, जब आप वहाँ पे गए तो आपने देखा कि बल्कि वहाँ पे जो है ना कोई और कस्टमर खड़ा हुआ था वहाँ पे पहले, वो आके कहता है आपको यार भाईजान एचपी का लैपटॉप परचेज़ करने लगे ना करिएगा, मैंने ऑलरेडी एचपी यूज़ किया, उसके नाम बैटरी टाइमिंग का मसला है, आप ना एचपी की बजाय डेल परचेज़ कर लें, या एचपी जो है वो ज़्यादा पैसे चार्ज करता है, आप उसकी बजाय दूसरा परचेज़ कर लें। यानी आप घर से मशवरा करके फाइनल करके गए थे, फाइनल के जी मैंने फ़लाँ कंपनी का लैपटॉप परचेज़ करना है, लेकिन वहाँ पर जाकर किसी एक और बंदे की राय की वजह से आपका जो फ़ैसला वहाँ पर हो सकता है चेंज हो जाए। या एक ये भी कि आप परचेज़ करने गए तो आपको वो सेलमैन कहता है सर जी आज परचेज़ ना करें, कल परचेज़ कर लीजिएगा, कल जो है ना नया स्टॉक आना है, नए स्टॉक में आपको बेहतर ऑप्शन भी मिल जाएंगे आपको, ठीक है। अब वहाँ पे सेलमैन जो है उस उसके मशवरे की वजह से या उसके जो इन्फ्लुएंस की वजह से आप जो है ना वो अपना फ़ैसला को मॉडिफाई करते हैं या करने की कोशिश करते हैं। दूसरा है अनएक्सपेक्टेड सिचुएशनल फैक्टर्स। वो ये है कि जी आप लैपटॉप परचेज़ करने के एचपी का, वहाँ पे market में एचपी का लैपटॉप ही अवेलेबल नहीं है जो आपने परचेज़ करना है। अब जब वो मॉडल अवेलेबल नहीं है तो आपको कोई और परचेज़ करना पड़ेगा। या आप परचेज़ करने गए हैं तो वहाँ पे आगे जो है ना उसका आपको आपके पास कल पैसे पूरे नहीं हैं, आप जो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उसकी इतनी कीमत होगी तो आप गए तो वहाँ पे उसकी कीमत इंक्रीज़ हो गई उसकी वहाँ पे। इस तरह के कोई भी फैक्टर्स हो सकते हैं जो कि आपके उस बाइंग सिचुएशन को इम्पैक्ट कर सकते हैं। या आप जब गए वहाँ पे आपने जाके देखा कि एचपी और जो है वो डेल वगैरह के बारे को वैल्यूएट करके गए थे, लेकिन जब वहाँ पे आपने जाके देखा वहाँ पे एप्पल की मैकबुक भी अवेलेबल थी और उसी उसी प्राइस में अवेलेबल थी। ये चीज़ आपके पहले नॉलेज में नहीं थी, लेकिन बाद में आपके नॉलेज में आई तो आप हो सकते हैं एप्पल की मैकबुक को बाय करें, उस तरफ चले जाएँ आप लोग। ये ये आपके अनएक्सपेक्टेड सिचुएशनल फैक्टर्स भी हो सकते हैं जो कि आपके फाइनल डिसीजन को, Purchase Decision को इम्पैक्ट करते हैं। इन दो Stages से गुजरने के बाद इन दो Stages से गुजरने के बाद फिर आप जो है अपना फाइनल प्रोडक्ट जो है अपनी आप परचेज़ कर लेते हैं, आप लैपटॉप परचेज़ कर लेते हैं और आपने बाद में उसको इस्तेमाल करना है, यूज़ करना है आपने। उसके बाद है आपका वो post purchase behaviour. Post purchase behaviour से बात कि आपने चीज़ परचेज़ कर ली, परचेज़ करके उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, इस्तेमाल करने के बाद आप कैसे बिहेव करते हैं, यानी कि इस्तेमाल करने के बाद आप उस प्रोडक्ट से सेटिस्फाइड हैं या आप डिससेटिस्फाइड हैं या आप जो है आप जो है वो डिलाइट फैक्टर एंजॉय कर रहे हैं। सेटिस्फेक्शन से मुराद कि जो एक्सपेक्टेड परफॉर्मेंस थी प्रोडक्ट की और जो एक्चुअल परफॉर्मेंस है वो इक्वल है, it means customer is satisfied. और आपके डिससेटिस्फेक्शन से मुराद एक्सपेक्टेड परफॉर्मेंस ज़्यादा थी, एक्चुअल परफॉर्मेंस कम है उससे, it means customer is dissatisfied. और आपका डिलाइट फैक्टर से मुराद है कि आपकी जो एक्सपेक्टेड परफॉर्मेंस आपकी कम है और एक्चुअल परफॉर्मेंस उससे भी अच्छी है, तो ये जो है आपका, इसको हम लोग बोलते हैं आप कस्टमर डिलाइट फैक्टर एंजॉय कर रहे हैं। अब ये जो है एज ए मार्केटर आपने कल को ये स्टडी करना है आपने कि आपका कस्टमर सेटिस्फाइड है या डिससेटिस्फाइड है या डिलाइट फैक्टर एंजॉय किया है। कस्टमर अगर आपका डिससेटिस्फाइड होगा तो ये आपके लिए बड़ी ख़तरनाक बात है, क्योंकि एक एक जो नाराज़ कस्टमर है ना, एक ऐसा कस्टमर जो कि आपकी प्रोडक्ट से सेटिस्फाइड नहीं है, वो आगे को नौ दस लोगों को जाकर बताता है कि ये फ़लाँ ब्रांड अच्छा नहीं है, फ़लाँ प्रोडक्ट अच्छी वो नहीं है, वो ना इस्तेमाल करना, वो नौ दस लोग ख़राब करता है आपके। हालांकि एक सेटिस्फाइड कस्टमर है वो उसे पाँच छः लोगों को, वो कम लोगों को जाके बताता है कि फ़लाँ ब्रांड अच्छा है, उसको आपने जो है ना वो इस्तेमाल करना लाजमी। बात करने का मकसद ये है कि जो बुरी खबर है वो ज़्यादा तेज़ी से फैलती है एज़ कम्पेयर टू अच्छी खबर, तो इसलिए कोशिश करना है आपने कि जी आपका कस्टमर आपसे सेटिस्फाइड हो हर सूरत में। इसके बाद नेक्स्ट है Buyer Decision Process for New Products. अब एक है आपकी जो वो कस्टमर के लिए जो प्रोडक्ट्स वो रूटीन में इस्तेमाल कर रहा है या उसको पहले उसने कहीं ऑब्ज़र्व किया है, खुद इस्तेमाल नहीं किया, इस्तेमाल होते देखा है उसको, उसका कोई दोस्त इस्तेमाल कर रहा है, उसका कोई भाई इस्तेमाल कर रहा है, वो उसकी रूटीन की रेगुलर आइटम्स में, रेगुलर प्रोडक्ट्स में आ जाती हैं। लेकिन एक ऐसी प्रोडक्ट है जो कि कस्टमर के लिए बिल्कुल नहीं है, कस्टमर के लिए उसके लिए उसका जो है ना वो कस्टमर का जो डिसीजन प्रोसेस है वो थोड़ा सा और डिटेल में स्टडी करना पड़ेगा हमें। कहते हैं जी गुड सर्विस और idea that is perceived by customer as new, वो कस्टमर के लिए न्यू प्रोडक्ट्स होती हैं। कस्टमर ने वो प्रोडक्ट्स वो पहले अगर कभी भी इस्तेमाल नहीं की, वो गुड्स या सर्विस इस्तेमाल नहीं की, तो उसके लिए वो न्यू प्रोडक्ट होगी। और न्यू प्रोडक्ट के लिए आपको थोड़ा सा कस्टमर को अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा ताकि उसको भी अपने market में प्रॉपर लॉन्च कर सकें। अच्छा, Stages in adoption process, marketer should help consumer move through these stages. आपकी जो है ना वो कस्टमर जब एक प्रोडक्ट को अडॉप्ट करता है, उस अडॉप्ट करने के दौरान कस्टमर मल्टीपल स्टेजेस से गुजरता है। अडॉप्ट करने से मुराद कि आपने उसको अख्तियार कर लिया, उस प्रोडक्ट को आपने रेगुलरली इस्तेमाल करना है। इस स्टेज तक आते आते कस्टमर पहले कुछ मल्टीपल स्टेजेस अबूर करके फिर वहाँ तक आता है। अब मार्केटर्स को पता होना चाहिए कि कस्टमर अभी जो है वो किस स्टेज में है, ताकि उसको अकॉर्डिंगली वो कस्टमर को साथ साथ लेके चल सकें, अपने प्रमोशन अकॉर्डिंगली कर सकें, अपने प्राइसिंग अकॉर्डिंगली सेट कर सकें, कस्टमर कम्युनिकेशन अकॉर्डिंगली सेट कर सकें। स्टेजेस कौन कौन सी हैं अभी आप लोगों को बताते हैं। सबसे पहले है अवेयरनेस स्टेज, फिर आ जाती है इंटरेस्ट, एवैल्यूएशन, ट्रायल और अडॉप्शन। अवेयरनेस स्टेज से मुराद यह है कि एक नई प्रोडक्ट थी, कस्टमर अभी जस्ट अवेयर हुआ है आपकी प्रोडक्ट से। अवेयर होने से मुराद उसका सिर्फ ये पता लगा कि जी फ़लाँ ब्रांड एग्जिस्ट करता है, उसकी फ़लाँ प्रोडक्ट है और फ़लाँ प्रोडक्ट फ़लाँ चीज़ के इस्तेमाल के लिए होती है। अभी सिर्फ उसने उसको ये जनरल नॉलेज मिला, उसको ये बोला। अब ये जनरल नॉलेज है उसने खुद कोशिश करके लिया है या उसको वैसे आपकी प्रमोशनल मैसेज की वजह से मिला है, वो एक अलग डिस्कशन है। दूसरी इसकी जो सेकंड जो स्टेज है वो है इंटरेस्ट। पहले था कि वो सिर्फ अवेयर था आपकी प्रोडक्ट से, अवेयर होने के बाद उसने अब इंटरेस्ट लेना स्टार्ट किया है आपकी प्रोडक्ट्स के अंदर। इंटरेस्ट लेता है, कहता है यार उसको थोड़ी रेलिवेंसी नज़र आती है, रेलिवेंसी नज़र आती है कि यार ये प्रोडक्ट जो है ना मेरी फ़लाँ ज़रूरत को पूरा कर सकती है। वो उसके बारे में मज़ीद पढ़ता है, मज़ीद सुनता है, मज़ीद पूछता है लोगों से। ये जो दूसरी स्टेज है उसको बोलते हैं interest stage. And the third stage is evaluation stage. Evaluation stage से मुराद जैसे अभी हमने पढ़ा कि Evaluation of Alternatives, कि वो आपको आपके प्रोडक्ट को एवेल्यूएट करता है, उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को एवेल्यूएट करता है अपने Alternatives के साथ कि ये प्रोडक्ट बेहतर है या बाकी प्रोडक्ट्स बेहतर हैं जो जो मैं market में अवेलेबल है उसके साथ साथ। और चौथी स्टेज आपकी आ जाती है ट्रायल स्टेज। ट्रायल स्टेज से मुराद के उसको कहते हैं चलो एक बार ट्राई करके देखते हैं, ठीक है, कि कैसी आती है इस प्रोडक्ट। वो एक बार ट्राई करता है, दूसरी बार ट्राई करता है, अगर तो उसकी वो वो जो जो ट्रायल है उसका, वो ट्रायल उसका अच्छा रहता है, उसका ट्रायल फिजिबल रहता है, तो वो जो है उसको अगेन एंड अगेन ट्राई करता है। लेकिन अगर उसका वो जो एक्सपीरियंस है ट्राई करने का, वो एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहता, तो वो उस प्रोडक्ट को छोड़ के स्विच कर जाता है, कहीं और चला जाता है। सेम गोज़ कि आपका जो अगर तो ट्रायल उसका सक्सेसफुल रहता है, फिर वो लास्ट स्टेज में आ जाता है। उस लास्ट स्टेज को हम लोग बोलते हैं अडॉप्शन स्टेज। It means कि वो आपकी प्रोडक्ट को अडॉप्ट कर लेता है, वो मुश्किल तौर पे आपका जो लॉयल कस्टमर बन जाता है, ताकि आपके प्रोडक्ट को वो साथ साथ आगे जो है ना वो लेके चले, आपको लॉयल कस्टमर बन जाता है। अब एज ए मार्केटर आपको ये पता होना चाहिए कि आपका जो कस्टमर है उन स्टेजेस में से किस स्टेज में है, क्योंकि कस्टमर जिस स्टेज में उसके अकॉर्डिंगली आपकी जो स्ट्रेटजीज़ हैं वो वेरी करेंगी, स्ट्रेटजीज़ वेरी करेंगी आपकी। अच्छा, अब इसके बाद आपकी एक और है जो आपको एक कॉन्सेप्ट है जिसका आइडिया होना चाहिए, वो है कि जी इसको बोलते हैं कि जी आपकी जो इनोवेशन है इसको डिफ्यूज़ करना है। डिफ्यूज़ करना से मुराद है फैलाना, diffusion and adoption process of innovation, innovative products. अब आपका जो consumers can be classified into five adopter categories. आपका जो कस्टमर है, consumers हैं, उनको आप पांच अडॉप्टर कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है, नए प्रोडक्ट के हवाले से। इन पांचों Stages में जो कस्टमर्स हैं वो डिफरेंट तरीके से बिहेव करेंगे। सबसे पहली जो स्टेज है आपकी, आ, सबसे पहले जो आपकी कैटेगरी है वो कैटेगरी है आपकी इनोवेटर्स। सबसे पहले आ जाते हैं इनोवेटर्स। इनोवेटर्स से मुराद वो वाले कस्टमर्स जो कि सबसे स्टार्ट में जब हमने कोई नई प्रोडक्ट लॉन्च की, कोई नया कॉन्सेप्ट आया, जो वेरी अर्ली टू चेक या ट्राई that product, वो हम उनको हम लोग बोलते हैं इनोवेटर्स। अब जैसे आपका ड्रोन कैमरा है आपका, जब ड्रोन कैमरा जब लॉन्च हुआ, जब बनाया गया, जब market में लाया गया, तो वो पहले कस्टमर, पहले कोई कोई एक दो परसेंट कस्टमर जिन्होंने सबसे पहले इसको ट्राई किया था, उनको हम लोग बोलते हैं those are innovators. वो एक इनोवेटिव प्रोडक्ट को पसंद करते हैं, वो रिस्क लेना पसंद करते हैं। अब देखें इसमें रिस्क का एलिमेंट भी है। जो प्रोडक्ट जो इनोवेटर्स परचेज़ कर रहे हैं, हो सकता है वो प्रोडक्ट सक्सेसफुली चले, हो सकता है ना चले, रिस्क है ना, लेकिन इसके बावजूद वो नई चीज़ें जो ना ट्राई करना पसंद करते हैं। वो ऐसे जो कस्टमर्स हैं उनको हम लोग बोलते हैं इनोवेटर्स। बेसिकली ये जो इनोवेटर्स होते हैं ये आपके ओपिनियन लीडर्स होते हैं। ये प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, प्रोडक्ट इस्तेमाल करने के बाद अगर उसमें कोई इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत हो तो वो कंपनी को, मैन्युफैक्चरर को बताते हैं कि भाई आपके प्रोडक्ट के अंदर ये ये मसले मसाइल हैं, इसको सॉल्व करें, वो फीडबैक देते हैं उसको, उनको बोलते हैं इनोवेटर। उसके बाद आ जाते हैं अर्ली अडॉप्टर्स। अर्ली अडॉप्टर्स से मुराद वो वाले लोग जो कि इनोवेटर्स के बाद प्रोडक्ट्स को परचेज़ करना और इस्तेमाल करना शुरू करते हैं। इनकी जो आमतौर पर जो तादाद है वो इनोवेटर से थोड़ी सी ज़्यादा होती है। इनके ये ज़्यादा लोग जो है ना होते हैं जो कि एज़ कम्पेयर टू इनोवेटर्स। अब क्योंकि market में जो प्रोडक्ट है इनोवेटर्स ने फीडबैक के ज़रिए कुछ ना कुछ इम्प्रूव करवा दी है, ठीक है। तो उसके बाद अडॉप्टर्स आ जाते हैं। अर्ली अडॉप्टर्स से मुराद जिन्होंने शुरू शुरू में प्रोडक्ट को अडॉप्ट की थी। उसके बाद आ जाता है अर्ली मेजॉरिटी। आपके सौ कस्टमर हैं, सौ कस्टमर में से चौंतीस कस्टमर, पैंतीस कस्टमर जो कि जिन्होंने प्रोडक्ट लॉन्च होने के कुछ अर्सा बाद जो है मेजॉरिटी ऑफ कस्टमर ने जब परचेज़ कर ली, ऐसे कस्टमर्स को हम लोग अर्ली मेजॉरिटी कहते हैं। उसके बाद आ जाता है लेट मेजॉरिटी। लेट मेजॉरिटी में वो लोग आ जाते हैं कि जो वेट करते हैं कि जी प्रोडक्ट्स में जो इश्यूज़ वगैरह हैं वो रिजॉल्व हो गए, इशू वगैरह रिजॉल्व होने के बाद उसके इस्तेमाल का लोगों को पता लग गया कि इसके पॉसिबल इस्तेमाल हैं कौन कौन से हैं, इसका अच्छा सप्लायर कौन कौन है, ठीक है। ये सारी चीज़ें जब पता लग जाती हैं वो लेट मेजॉरिटी तब उनको बाय करती है। और सबसे एंड पर आ जाते हैं लैगर्ड्स। लैगर्ड्स जो है वो वाले कस्टमर होते हैं कि जो किसी किस्म का रिस्क नहीं लेते, वो कहते हैं प्रोडक्ट में से हर किस्म का नुक्स निकल जाए, ठीक है। यानी कि आहिस्ता आहिस्ता प्रोडक्ट्स इंप्रूव होती हैं ना, जो शुरू में जो अगर कोई बग्स थे किसी लैपटॉप में, किसी मोबाइल फ़ोन में कोई इशूज़ थे, वो सारे किस्म के रिजॉल्व हो जाए। चीज़ एंड पे आपको पता है जब ख़त्म हो रही होती है तो सस्ती कर देते हैं प्रोडक्ट्स को। जब प्रोडक्ट जो है सस्ती, जिस जितनी मज़ीद जितनी मैक्सिमम सस्ती हो सकती है उतनी सस्ती हो जाए, ठीक है, किसी किस्म का भी रिस्क का एलिमेंट ना रहे, फिर हम उस प्रोडक्ट को परचेज़ करेंगे। ऐसे जो कस्टमर्स होते हैं उनको हम लोग बोलते हैं लैगर्ड्स बोलते हैं। आपने देखना है जब आप एज ए मार्केटर कि आपके जो कस्टमर, आपके कितने परसेंट कस्टमर लेट मेजॉरिटी में अभी फॉल कर रहे हैं, कितने अर्ली मेजॉरिटी में फॉल कर रहे हैं, कितने लैगर्ड्स में फॉल कर रहे हैं। अच्छा, ये जो परसेंट लिखी ना, ढाई परसेंट, तेरह इशारिया पाँच, चौंतीस, चौंतीस और सोलह, ये लाजमी नहीं कि फिक्स हो, ये वेरी कर सकती है, लेकिन ये ऑन एवरेज जो है परसेंटेजेस आपकी ये वाली ही चलती है आपकी। आपको पता होना चाहिए कि आपका जो कस्टमर है वो किस अडॉप्टर कैटेगरीज में फॉल कर रही है। ये अडॉप्टर कैटेगरीज है। पहले जो मैंने आपको बताई वो अडॉप्शन की स्टेजेस थी, ये जो आपको मैं बता रहा हूँ ये आपकी न्यू प्रोडक्ट के अडॉप्टर कैटेगरीज है कस्टमर्स की। ओके, आपकी नेक्स्ट जो है न्यू प्रोडक्ट्स के हवाले से ही फर्दर जो चीज़ें हैं कि जी product categories and adoption, five product characteristics influence the adoption rate. किसी नई प्रोडक्ट को अगर कस्टमर ने अडॉप्ट करना है, उसको उसको रेगुलरली परचेज़ करना है, तो उसको करने के लिए कोई उसको करने तक आपका जो कस्टमर है वो मल्टीपल गुजरता है उससे, उस, उसमें मल्टीपल जो प्रोडक्ट प्रोडक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो अफेक्ट करती हैं इस अडॉप्शन के प्रोसेस को। वो करेक्टरिस्टिक्स कौन कौन सी हैं वो देखते हैं हम। वो बेसिक पांच जो आपकी है करेक्टरिस्टिक्स हैं, वो आपकी पांच करेक्टरिस्टिक्स हैं। सबसे पहली तो है आपकी रिलेटिव एडवांटेज, दूसरा कम्प्लेक्सिटी, थर्ड है कंपेटिबिलिटी, उसके बाद है डिविजिबिलिटी और कम्युनिकेबिलिटी। रिलेटिव एडवांटेज से मुराद कि वो जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट कस्टमर ने परचेज़ करनी है उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को, नई प्रोडक्ट को परचेज़ करने से कस्टमर को पहले से कितना ज़्यादा फ़ायदा एक्सपेक्टेड है, कितना फ़ायदा उसको मिलेगा, ये जो आपका एडिशनल फ़ायदा है उसको रिलेटिव एडवांटेज बोलते हैं। जैसे मैं सैमसंग का फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, कोई एक एक मॉडल अज्यूम कर लेते हैं, उसके बाद सैमसंग का कोई नया मॉडल आता है, मैं नया मॉडल क्यों परचेज़ करूँगा? उस नया मॉडल परचेज़ करने से मुझे एडिशनल कौन सा फ़ायदा हो सकता है जो कि मुझे पुराने फ़ोन से नहीं मिल रहा। ये चीज़ इम्पैक्ट करती है न्यू प्रोडक्ट को अडॉप्ट करने के हवाले से। उसके बाद है कम्प्लेक्सिटी। कम्प्लेक्सिटी से मुराद की जो नई प्रोडक्ट आ रही है वो नई प्रोडक्ट को अडॉप्ट करना, उसका इस्तेमाल करना कितना कम्प्लेक्स है, ये चीज़ भी इम्पैक्ट करती है उस प्रोडक्ट की अडॉप्शन रेट के ऊपर। जितना उस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करना ज़्यादा कम्प्लेक्स होगा उतना जो है कस्टमर उसको इस्तेमाल करने में रेजिस्ट करेगा। जितना उस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करना, अडॉप्ट करना सिंपल होगा, उतना जो है कस्टमर उसको, उसकी प्रोडक्ट को एक्सेप्ट करेगा। उसके बाद आपका आ जाता है कंपैटिबिलिटी, कि वो जो नई प्रोडक्ट आ रही है वो नई प्रोडक्ट मेरे जो कस्टमर है, कस्टमर की पर्सनल और सोशल और कल्चरल जो वैल्यूज़ हैं उनके साथ कितनी कंपैटिबल है, यानी कि क्या मेरी सोशल वैल्यूज़ मुझे जो है वो करती हैं, अलाउ करती हैं कि मैं उसको कर सकूं, उस प्रोडक्ट को इस्तेमाल कर सकूं। क्या मेरी पर्सनल वैल्यू अलाउ करती हैं कि उस प्रोडक्ट को मैं इस्तेमाल कर सकूं। जैसे मैं एक गाड़ी परचेज़ करना चाह रहा हूँ, ठीक है, लेकिन मैं गाड़ी के लिए लेट्स से पैसे हैं मेरे पास, लेकिन मेरे पास गाड़ी खड़ी करने के लिए जगह नहीं है। मैं शहर के किसी ऐसे हिस्से में रहता हूँ जहाँ पे गली बहुत छोटी है, जहाँ पे गाड़ी खड़ी करने के लिए गराज अवेलेबल नहीं है। तो गाड़ी परचेज़ करने के बाद गाड़ी को मैनेज करना मेरे लिए मसला होगा। वो मेरी जो मैनेजमेंट की कंपैटिबिलिटी है उसके हिसाब से प्रोडक्ट जो है ना मेरी वो कंपैटिबिलिटी कम है उसमें, ठीक है, तो इसलिए हो सकता है मैं उस गाड़ी की तरफ ना जाऊँ, मैं उस गाड़ी को परचेज़ करूँगा जिसको ईज़िली मैं मैनेज कर सकूँ बाद में। कंपैटिबिलिटी के बाद जो नेक्स्ट हमारी जो करेक्टरिस्टिक्स है, जो जो एट्रीब्यूट जो कि इम्पैक्ट करता है हमारे इसकी प्रोडक्ट, न्यू प्रोडक्ट के अडॉप्शन को, वो है डिविजिबिलिटी। डिविजिबिलिटी से मुराद आपका जो वो वाली करेक्टरिस्टिक्स के आपकी न्यू प्रोडक्ट को उसकी जो ट्रायलेबिलिटी है, उसको जो ट्राई करना है, उसको ट्राई करना कितना पॉसिबल है, यानी कि कितना पॉसिबल और कितना इजी है। अगर मैं कोई प्रोडक्ट जो है उसको अडॉप्ट करता हूँ, उसको मैं ट्राई करता हूँ, ऐसा ना हो कि प्रोडक्ट को ट्राई करना स्टार्ट में मेरे लिए बहुत ज़्यादा जो है ना वो मसला बन जाए उसके लिए। उसका एग्जांपल ये है, फॉर एग्जांपल मेरा जो है कोई डेयरी फार्म है, मैं डेयरी फार्म पे अपने जो जानवर हैं उनको एक खुराक देता हूँ, फीड देता हूँ। एक नई किस्म की फीड आई, उस फीड को मैं, एक तो ये है कि New Product है मेरे लिए, अब उसको नई फीड को ट्राई करना मेरे लिए थोड़ा सा रिस्की होगा। रिस्की कैसे होगा कि अगर वो खुराक में कोई भी मसला मसाइल हुआ जो कि किसी जानवर को बीमार कर सकता है, तो मैं अपने किसी जानवर को अगर वो मैं खिला देता हूँ, मैं अपने किसी भैंस को या गाय को, तो इसका मतलब है मेरी अगर वो कल को उसका नेगेटिव इम्पैक्ट आता है तो मेरा तो वो जानवर जो हो सकता है वो ज़ाया हो जाए, वो बीमार हो जाए। और वो एक जानवर जो है ना वो डेढ़ दो लाख का कम अज़ कम आता है जानवर एक वो वाला। इसका मतलब है कि उसकी जो ट्रायलेबिलिटी है, उसकी जो डिविजिबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा रिस्की है। तो ऑन द अदर हैंड कोई ऐसी प्रोडक्ट है कि मैंने अपने इस्तेमाल के लिए कोई नया, मिसाल के तौर पर नई किस्म का कोई नेल कटर आया, नेल कटर मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ, नेल कटर के साथ इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जो है ना वो लिंक्ड नहीं है, वो उतना ज़्यादा रिस्की नहीं है नेल कटर इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। उसको जो है ना अडॉप्ट करना, ट्राई करना जो है स्टार्ट में वो कंपैरेटिवली ईजी है, उसकी डिविजिबिलिटी जो है ना वो कंपैरेटिवली उसमें रिस्क का फैक्टर्स कम है। उसके बाद आ जाता है कम्युनिकेबिलिटी। कम्युनिटी कम्युनिकेबिलिटी से मुराद ये है कि जो नई प्रोडक्ट है उसको इस्तेमाल करने के बाद उसके जो रिज़ल्ट्स हैं, उसके जो हैं वो आ, क्या कह लें कि जी उसके जो आउटपुट है उसकी उसकी आउटपुट चाहे पॉजिटिव है चाहे नेगेटिव है, उसको मैं दूसरे कस्टमर्स के साथ या मैन्युफैक्चरर के साथ उसकी जो मेरे इंफॉर्मेशन शेयरिंग है वो इंफॉर्मेशन शेयरिंग कितनी ईजी है, जितनी जो है मैं फीडबैक जो है उस प्रोडक्ट का वो डिलीवर करना, प्रोवाइड करना जितना वो इजी होगा उतना जो है वो उस प्रोडक्ट को जो अडॉप्ट करने के चांसेस इंक्रीज़ हो जाएंगे। जितना जो है ये फीडबैक शेयरिंग जो है वो कम होगा, कम होगी उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के अंदर, रिज़ल्ट मेजरमेंट जो है वो कम होगी उस प्रोडक्ट के अंदर, उतने जो है वो आपकी जो प्रोडक्ट की जो अडॉप्शन के चांसेस हैं वो कम होंगे। ये पांच बेसिक करैक्टरिस्टिक्स हैं जो कि New Product की अडॉप्शन के ऊपर इम्पैक्ट करती हैं। ये आपकी पॉसिबली लास्ट स्लाइड है आज की। इसमें जो है आपको आपके international consumer behaviour, consumer behaviour तो आपने पढ़ा है। अब इसको अगर इंटरनेशनल लेवल पे अगर देखें उससे मुराद ये है कि आपके जो इंटरनेशनल लेवल पे, क्योंकि डिफरेंट कल्चर्स के डिफरेंट वैल्यूज़, डिफरेंट एटीट्यूड होते हैं डिफरेंट कस्टमर्स के, तो आपके जो है ना जब अगर आप मल्टीनेशनल फर्म में काम कर रहे हैं जहाँ पे आपने मल्टीपल कंट्रीज़ के अंदर आपने अपने बिज़नेस को एक्सपेंड किया हुआ है, तो आपको सब जगहों पर उनके वैल्यूज़, एटीट्यूड, कल्चर्स वगैरह को आपको प्रॉपरली समझना होगा बिज़नेस करने से पहले, मार्केटिंग पॉलिसीज़ बनाने से पहले। इफ़ यू डोंट, अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपकी हो सकता है एक मुल्क की पॉलिसी दूसरे मुल्क की पॉलिसीज़ के मुताबिक सूट ना करो, आपका बिज़नेस वहाँ पे आपका सफ़र करे वहाँ पे।
Physical difference exist which require changes in marketing mix. कि फिजिकल डिस्टेंस भी जो है ना एग्जिस्ट करता है एक कंट्री से दूसरे कंट्री में। इसमें जैसे मैं अभी बता रहा था कि आपको मार्केटिंग में मिक्स में चेंजिंग कल्चरल वैल्यूज़ भी आती हैं। उसके अलावा जितना फिजिकल डिस्टेंस ज़्यादा होता है उतना आपकी जो आपकी जो ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट है उतनी ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट आपकी इंक्रीज़ होती जाती है। जब कॉस्ट इंक्रीज़ होगी तो आपको अकॉर्डिंगली अपना मार्केटिंग मिक्स दोबारा चेंज करना पड़ेगा। कस्टम्स वेरी करती हैं, ठीक है, आपके जो रवायात हैं वो वेरी करती हैं। ये भी इस, किस मुल्क की कौन सी कस्टम्स हैं, कौन सी ट्रेडिशंस हैं, उनका हमें पता होना चाहिए। And marketers must decide the degree to which they will adapt their marketing efforts. आपको ये पता होना चाहिए आपको ये कि आपके पास कैपेसिटी कितनी है कि आप अपने मार्केटिंग मिक्स के अंदर किस हद तक चेंज लेके आ सकते हैं। आप लोग अपने मार्केटिंग मिक्स में जितना ज़्यादा चेंज लेके आ सकते हैं इजीली उतना जो है आपके लिए आसानी होगी, ठीक है। लेकिन आप लोग ये देखें कि अपना मार्केटिंग मिक्स चेंज करते करते आप लोग अपने सारे रिसोर्सेज ना इस्तेमाल कर बैठें। आपने अपनी जो चीज़ों के अंदर चेंज लेके आने के साथ साथ आप अपनी अपनी कोर वैल्यूज़ और अपने रिसोर्सेज को भी आपने मद्देनज़र रखना है।